प्रेवद्य अर्थियो सुपरभाद वेटे आज हम सैवन्त क्लास महिंदी में चैप्टर नुम्बर वन जिसका नाम है सत्कर्तव है उस चैप्टर को जो कि कविदा के रूप में है इसको आगे कंटिन्यू करते हैं प्रिविएस वीडियो में हमने वन टू सीक्स पद्यांस क तो कभी मनुष्य से क्या कह रहा है कि यह मनुष्य है तुम केवल अपने लिए तुम क्यों मरे भर गाते हो केवल अपने लिए ही सोचते हो और मस्ते में भर कर गाते हो पीते खोते सोते जगते हंसते सुख पाते हो पीते तुम अपने लिए ही तो पीते हो यानि पिटे जब आपको प्यास लगते हैं पाने पीते हो तो इसे आप कीते हो प्यास बुझते हैं अपने लिए तो पीते हो खोते हैं कोई भी चीज खोते हो तो अपने लिए ही सोते रहते हो नीद पूरी करने के लिए जगते हो अपना काम करने के लिए हसते हो खुशिया पाने के लिए और सुख पाते हो और सुख प्राप्त करते ह तो ये सब काम मनिश्य क्शू क करता है जग से दूर स्वार्थ सादन ही सतत तुम्हारा यश है जग से दूर यनि संसार से दूर स्वार्थ साधन यनि कि अपने काम को पूरा करके सतत लगातार तुम्हारा यश यश प्राप्त करते हो इसकी हिंदी बनेगी बटे कि संसार से दूर रहेकर अपने स्वार्थ को पूरा करके ही तुम लगतारी संसार में यश को प्राप्त करते हो सोचो तुम ही तुम ही एक मार सोचो कौन अग जग में कौन अग जग में इस पूरे संसार में तुमसा स्वार्थ विवर्स है तुम्हारे समान स्वार्थ से लाचार है तुम्हारे जैसा स्वार्थी है सोचो तुम ही तो कवीने आगे हैं Jack perché कि सवार्थ को पुरा कर्गी तुम लगातारी सवार्थ में यश को प्राब करते हो कि कौनी सवार्थी में तुम्हारे जैसा सवार्थी है कि बनुषय स्वार्थी है नम है अबुँ सवार्थी हो historical विय्क्राशिक के जो देट होता है 的 सबसे मिलकर हैता है की संसार से दूर रहे कर अपनी अपनी स homes को पूरा करके ही इतन लगाता ऑप तुम इस संसार में यश्ट को प्राप्ट करते हूं तुम ही सोचो एकमान कि कुण इस समस् 왜owania जैसा स्वार्थि है कोश्च कमारक है कि मने स्वाथि से वह निजहित का तुमसे बड़ा भरोसा, पैदा कर जिस देश जाती, तुमको पाला पोसा तुम्हारा पालन पोशन किया, पैदा कर जिस देश जाती ने यानि जिस धर्ती माने तुमको पैदा किया, तुमको पाला पोसा और तुम्हारा पालन पोशन किया है, किये हुए है व अपने कल्यान के लिए तुम से बड़ा भरोसा तुम पर बड़ा भरोसा किये हुए है। जादा विश्वास करती है आप पर कि आप बड़े होकर उसका भी कल्यान करोगे लाश्ट देखे बटे उससे होना उरिन प्रथम है सतकर्तव्य तुम्हारा उससे होना उरिन किस से उस धर्तिमा से यानि कि जिसका कर्ज है न हम पर हमें पैदा किया है जिसने हमारा पालन होना उजोर्दियन रिन से अजाद होना तो कभी कहते रामदरी स्री पाठी जी कि उसके रिन को उतारना ही प्रथम है सतकर्तव्य तुम्हारा सबसे पहला कर्थव्य है उस धर्तिमा के रिन से मुक्त होना ही तुम्हारा सबसे पहला कर्थव्य है फिर दे सकते हो वसुधा क शेस सवजीवन सारा फिर दे सकते हो यानि कि पहले तो आपको रिन उतारना है और उसके बाद ही तुम इस वसुधा यानि कि इस धर्ती को शेस जो आपका जीवन बचा हुआ ना स्वजीवन आप अपना जीवन फिर आप उसको दे सकते हो यानि कि जिस धर्ती माने विश्वा कि आप बड़े होकर उसका कल्यान करोगे तो उसके रिंग को पहले हमें उतारना है और उसके बाद ही हम अपना समस्त जीवन उस धर्ती मा को समर्पित कर सकते हैं दुबारा से देखिए उससे होना उरिंग प्रथम है सत्कर्तव्य तुम्हारा उस धर्ती मा के रिंग से मुक् प्रेण उतारों और जितना जीवन बचे धर्तिमा की सेवा में उसको लगा दो यानि कि देश की सेवा में उसको लगा देना है जैसे यां लिखा वह आपटे राधनरेश्ट त्रीपाथी इसके कवी है तो चले बैटे अब इसके करते हैं मोखी question देखें कर्म में कौन-कौन लगे हुए है कर्म करने में काम करने में कौन-कौन लगे हुए है कवीता के अनुसार कवी ने कहते हैं बताया हमें पेड़ पोधे सूरिय चंद्रमा यहां तक कि पशु और छोटा सा तिनक सूरिय चंद्रमा यहां अम्रित बरस आता है पशु क्या कर लेता है तो कवी के अनुसार पेड़ पोधे सूरिय चंद्रमा फ्रव यहां तक की पशू और एक छोटा सा तिन का भी अपने कर्म में लगा हुआ है कुश्चन था हमारा कर्म में कौन-कौन लगे हुए है कुश्चन पर टू सुर्य और चन्द्रमा अपनी किस भूमे का निरवाह करते हैं यहां काया च्याय कि है क्या करता है सुरिय संसार में और सब्सक्राइब लाता है सुर्य क्या करता है संसार में रोशनी भी खेरता है उसका फाइदा क्या होता है संसार में जो सुदरता है उसको हम देख सकते हैं वो चंद्रमा अम्रित के समान शीतलता बर्साता है रात को निकलता है चंद्रमा चांद तो उस वक्त जो वातावन हो तो शीतल होता है ठंडा होता है तो चंद्रमा का कारिया क्या बताया गया है वह अम्रित के समान जो हमें ठंड मिलती है उसके समान हमें शीतलता बरदान करता है कभी मनुष्य से कौन सा प्रशन पूछ रहा है कभी मनुष्य से उदेश्य रहीत जीवन के विशय में क्या तुम्हारा अपना कोई उदेश्य नहीं है तो कभी ने ये प्रशन पूछा है बटे मनुष्य से कि उदेश्य रहीत जीवन के विशय में क्या तुम्हारा जीवन उदेश्य से रहीत है इस विशय में कभी ने मनुष्य से प्रशन पूछा है मनुष्य केवल अपने लिए क्या क्या करता है मनुष्य क्या क्या करता है पीता है जागता है करता माश्य किसली करता है स्वार्थ के लिए अपने खुशिया लाते बात कवी ने कीब पूच्छाने में ङैया करता है तो कभी मनुश्य से किस विशे में सोचने के लिए कह रहे हैं, कभी मनुश्य से उसके कर्तव्य के विशे में सोचने के लिए कह रहा है, तो कभी ने क्या किया है, मनुश्य से उसके कर्तव्य के विशे में कि आपका कर्तव्य क्या है, और कि आप अपने कर्तव्य को पूरा कर चुके हो यह सारी question कवी मनुष्य से पूछता है लास्टze question मौखिक में यह कवीताा मनुष्य को रहें चीलने कं मतलब क्ना ने मतलब क्या प्रेना मनुष्य को तुपकि तुम्हारा बोल इसलहा चाहिए यह कवीता मनुष्य को स्वार्थ साधना से दूर करतव्य पूर्ण जीवन जीने के लिए प्रेडित करती है मनिश्य को स्वार्थ से दूर हो रहा कर करतव्य को पूरा करने के लिए करके जीवन जीने के लिए प्रेडित करती है कि आप अपने जीवन में स्वार्थ से दूर रहे और अपने करतव को यथा संभव पूरा कीजिए तो बेटे ये थे हमारे कविता नंबर वन सत करतेवे की मोखी क्वेस्चन